आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों चेन्नई सुपर किंग और कहें तो दिल्ली कैपिटल्स के आज के मैच के बारे में। दोस्तों इस वाले मैच में आखिर पिच रिपोर्ट कैसी होने वाली है, कौन से वो ऐसे प्लेयर है जिनका फॉर्म अच्छा चल रहा है, किसका फॉर्म खराब चल रहा है, कौन से वो ऐसे प्लेयर है जो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग के लिए बेहतर हो सकते हैं और कितने ऐसे ऑप्शन है जिन्हें आप कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको इस मैच की सारी जानकारी देने वाला हूँ और एक एक करके सभी प्लेयर के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपको इस मैच की सारी जानकारी मिल जाएगी और आप अपनी खुद से खुद की टीम बना पाओगे। तो बस आपको करना क्या है कि इस वीडियो को बिना स्किप करे बिना आगे बढ़ाए पूरा एंड तक देखना है। अब जो आप देख रहे हो ना, यह है दोस्तों दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग इलेवन जो कि आपको आज के मैच में देखने को मिल सकती है। अब आपको मैं एक चीज क्लियर करता हूँ, वीडियो को जरा ध्यान से देखो। अब देखो ये जो आप देख रहे हो ना, यह है दोस्तों आईपीएल दो हज़ार तेईस की पॉइंट टेबल और इस पॉइंट टेबल में टॉप पर है गुजरात की टीम जिन्होंने क्वालिफाई कर लिया है। पर अगर मैं बात करूँ C S K, Lucknow, R C B, M आई, तो ये चार टीमें ऐसी हैं जो टॉप फोर में जगह बनाने के लिए अपने आने वाले मैच जीतने की कोशिश जरूर करेंगी। और अगर इन चारों टीमों में से कोई भी एक टीम मैच हार जाती है और बाकी तीन टीमें मैच जीत जाती हैं तो जो टीम हारेगी ना वो टॉप फोर से बाहर होगी और जितनी भी टीम मैच जीतेंगी ना उनकी टॉप फोर में जगह बन जाएगी। और यहाँ पर कोई भी टीम बाहर हो सकती है, सीएसके की भी हो सकती है, लखनऊ की भी हो सकती है, आरसीबी की भी हो सकती है और एमआई की भी हो सकती है। तो आने वाले जो इनके एक एक मैचेस बचे ना वो इन टीमों के लिए काफी खास होंगे, क्योंकि अगर ये एक भी मैच हार जाती है ना तो ये टॉप फोर से बाहर भी हो सकती है। और अगर मान लो इन चार टीमों में से कोई दो टीमें मैच जीत जाती हैं, दो टीमें मैच हार जाती हैं, तो ये जो आप देख रहे हो ना पॉइंट रन रेट, यहाँ पर फिर रन रेट मैटर करेंगे। और यहाँ पर सीएसके और लखनऊ का तो वैसे भी एक एक पॉइंट ज्यादा है तो ये इनके लिए फायदेमंद साबित होगा। और यहाँ पर आरसीबी और इनका चौदह चौदह पॉइंट है तो फिर रन रेट और फिर पॉइंट मैटर करेगा। तो कुल मिलाकर बात यह है कि यहाँ पर कोई भी टीम बाहर हो सकती है और कोई भी टीम अंदर। तो जो आज का मैच सीएसके के लिए होने वाला है ना ये काफी खास होने वाला है। तो एक तरफ आपको देखो यहाँ पर डी कॉनवे, गेकवाड़, रहाणे, दुबे जैसे बैट्समैन देखने को मिलेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ Warner, Prithvi Shaw, Rilee Rossouw, Philip Salt, Axar Patel जैसे बैट्समैन आपको देखने को मिलने वाले हैं। दोनों टीमों में कुछ ऐसे प्लेयर है जिनका फॉर्म अच्छा चल रहा है तो कुछ ऐसे प्लेयर है जिनका फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है। तो आगे मैं आपको सभी प्लेयर के बारे में डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। अब जो आप देख रहे हो ना यह है दोस्तों चेन्नई सुपर किंग का लास्ट मैच का स्कोर। लास्ट मैच में किसने कितने नंबर पर बैटिंग की है, किस तरीके से प्लेयर का रिसेंट फॉर्म चल रहा है और पिछले कुछ मुकाबलों में किस तरीके से चेन्नई सुपर किंग की बॉलिंग रही थी, किसने कितने विकेट निकाले थे, यहाँ से मैं आपको सभी प्लेयर के बारे में डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। अब अगर यहाँ पर मैं सबसे पहले गेकवाड़ की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों गेकवाड़ के बारे में बताने के पहले जितने भी लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है कर देना और नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों आपको राय जरूर देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। अगर यहाँ पर मैं सबसे पहले गेकवाड़ की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों गेकवाड़ के देखो लास्ट मैच में केवल सत्रह रन थे और कुछ इस तरीके से इनका फॉर्म चल रहा है। गेकवाड़ देखो बहुत कम मैचेस हैं जहां पर ये जल्दी आउट हुए हैं, इनके बल्ले से रन तो पहली बात देखो हर मैच में आ रहे हैं, पर एक मीडियम पारी आ रही है, बड़ी पारी बहुत कम आई है और पिछले कुछ मुकाबलों से देखो ये कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के लायक नहीं निकले, पर प्लेयर का फॉर्म बेहतर चल रहा है क्योंकि रन इनके बल्ले से आ रहे हैं। ठीक है, अगर मैं बात करूं डी कॉनवे की, डी कॉनवे ने लास्ट मैच में तीस रन की पारी खेली थी और इस मैच के पहले वाले मैच में दस रन की पारी खेली है। पर आईपीएल में दोस्तों कई सारे मैचेस में इनके बल्ले से काफी कमाल की पारी आई है और डी कॉनवे इस आईपीएल में कई मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के भी लायक निकले हैं। ठीक है, तो ये काफी बेहतर ऑप्शन होंगे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। आगे जब मैं आपको टीम बनाकर दिखाऊंगा ना वहां पर मैं आपको और भी प्लेयर बता दूंगा कि आपके पास और कितने ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के।
अगर मैं बात करूं अजिंक्य रहाणे की, दोस्तों अजिंक्य रहाणे के पिछले कुछ मुकाबले आप देख सकते हो इतने खास नहीं निकले हैं। वन डाउन या टू डाउन भी बैटिंग कर सकते हैं, कुछ मैचेस में बेहतर पारी भी है। तो देखो ज्यादातर मुकाबले इनके अच्छे नहीं निकले हैं, पर प्लेयर का फॉर्म अच्छा देखने को मिला है। और अगर मैं बात करूं अंबती रायडू की, तो रायडू का भी फॉर्म अच्छा देखने को नहीं मिला है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर देखो शिवम दुबे की, तो शिवम दुबे का फॉर्म इस आईपीएल में काफी कमाल का देखने को मिला है, क्योंकि कई मैच में आप देख सकते हो शिवम दुबे के बल्ले से बेहतर पारी आई है और बहुत कम मैच है जहां पर ये जल्दी आउट हुए हैं। अगर मैं बात करूं मोइन अली की, तो मोइन अली का भी फॉर्म दोस्तों इतना खास देखने को नहीं मिला है, ना तो ये बॉलिंग से विकेट निकाल रहे हैं और ना ही इनके बल्ले से रन आ रहे हैं, क्योंकि इनका फॉर्म इतना खास देखने को नहीं मिला है। और अगर मैं बात करूं रविंद्र जडेजा की, दोस्तों रविंद्र जडेजा के भी बल्ले से देखो छोटी छोटी पारियां आई हैं, बैटिंग ये काफी नीचे करने आए थे लास्ट वाले मैच में। और अगर मैं बात करूं Dhoni की, तो कुछ इस तरीके से Dhoni का फॉर्म चल रहा है। चेन्नई सुपर किंग के जो खास प्लेयर हैं जिनका फॉर्म अच्छा देखने को मिला है, उनके मैं आपको नाम बता देता हूँ। ऋतुराज गायकवाड़, डी कॉनवे, अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे, ये चार प्लेयर ऐसे हैं जिनका इस आईपीएल में फॉर्म बढ़िया देखने को मिला है। और अगर मैं बात करूं अंबती रायडू, मोइन अली, रविंद्र जडेजा, एम एस Dhoni, तो इनका फॉर्म इस आईपीएल में इतना खास देखने को तो नहीं मिला है, पर ये प्लेयर काफी कमाल के हैं, किसी भी मैच में चल सकते हैं। तो जो भी आपको ठीक लगे उस हिसाब से प्लेयर के रिसेंट फॉर्म को देखकर प्लेयर कितने नंबर पर बैटिंग कर रहा है उस हिसाब से आप अपनी टीम में बैट्समैन को जगह दे सकते हो। अब जो आप देख रहे हो ना, यह है दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की लास्ट मैच की बॉलिंग। लास्ट मैच में किसने कितने ओवर की बॉलिंग की है, किस तरीके से दोस्तों चेन्नई सुपर किंग के बॉलर्स का फॉर्म चल रहा है पिछले कुछ मुकाबलों में, और लास्ट वाले मैच में देखो पावर प्ले के अंदर बॉलिंग किसने की थी, आखिर के ओवर्स में बॉलिंग किसने की थी, ये देखने के बाद आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि बॉलर आखिर बीस ओवर के अंदर बॉलिंग कर कहां पर रहा है। अब किस तरीके से प्लेयर का फॉर्म चल रहा है ये मैं आपको बताता हूँ। और उसके पहले दोस्तों जितने भी लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, काफी लोग भूल जाते हैं तो अभी आप कर दीजिए। अगर मैं सबसे पहले उन प्लेयर्स की बात करूँ जिनसे आप पावर प्ले के अंदर बॉलिंग की उम्मीद कर सकते हो, तो पावर प्ले के अंदर आपको देखो दीपक चहर और तुषार देशपांडे बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं और लास्ट मैच में इन दोनों ही दोस्तों पावर प्ले के अंदर ये बॉलिंग करके गए थे। और अगर मैं बात करूं मिडिल ओवर्स की, तो मिडिल ओवर्स में आपको Moeen Ali, M Theekshana, M Pathirana, Ravindra Jadeja bowling करते हुए देख सकते हैं। और अगर मैं बात करूं डेथ ओवर्स की, तो डेथ ओवर्स में आपको दीपक चहर, तुषार देशपांडे और मथीसा पथिराना बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं। अब किसका कैसा फॉर्म चल रहा है ये मैं आपको बताता हूँ। अगर मैं दीपक चहर की बात करूं, दीपक चहर का फॉर्म पिछले तीन मैच से आप देख सकते हो काफी बेहतरीन देखने को मिला है, विकेट ये निकाल कर दे रहे हैं। अगर मैं बात करूं तुषार देशपांडे की, तो तुषार देशपांडे के पिछले दो मुकाबले अच्छे नहीं निकले हैं, पर देख, देख सकते हो आप इनके कई सारे मुकाबले काफी बेहतर निकले हैं और आईपीएल के स्टार्टिंग के मैचेस में भी तुषार देशपांडे ने काफी कमाल के विकेट निकाले थे। और अगर मैं बात करूं मोइन अली की, तो आप देख सकते हो मोइन अली ने पिछले कुछ मुकाबले से देखो एक भी विकेट नहीं निकाला है और इस मैच में एक विकेट निकाला था तो फिर जीरो विकेट भी निकाला था। मतलब फॉर्म मोइन अली का ना तो बल्ले से अच्छा देखने को मिला है और ना ही बॉलिंग से अच्छा देखने को मिला है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर एम तीक्षणा की, देखो लास्ट वाले मैच में तीन ओवर की बॉलिंग तो है पर पिछले चार मुकाबलों में एक भी विकेट नहीं है, तो फॉर्म इनका भी अच्छा देखने को नहीं मिला है। अगर मैं बात करूं एम पथिराना की, दोस्तों इन इन्होंने ना काफी कमाल की बॉलिंग की है। लास्ट मैच में तेईस रन दिए थे तीन ओवर की बॉलिंग में और लास्ट मैच में जीरो इनको विकेट मिला था, पर इन्होंने कुछ मैचेस में बेहतर विकेट भी निकाले हैं और ये काफी कमाल की जगह बॉलिंग करते हैं मिडिल ओवर्स में और डेथ ओवर्स में। और अगर मैं बात करूं रविंद्र जडेजा की, तो इनका फॉर्म बढ़िया चल रहा है, विकेट ये निकाल रहे हैं। अब देखो आपको जहां पर भी लगे बीस ओवर के अंदर विकेट गिर सकते हैं, उस हिसाब से प्लेयर के रिसेंट फॉर्म को देखकर बीस ओवर के अंदर कौन कहां पर बॉलिंग कर रहा है उस हिसाब से आप अपनी टीम में बॉलर्स को जगह दे सकते हो। अब जो आप देख रहे हो ना यह है दोस्तों आज के मैच की पिच रिपोर्ट। पिच रिपोर्ट काफी खास है, तो वीडियो को जरा ध्यान से देखना। चेन्नई सुपर किंग और कहें तो दिल्ली कैपिटल्स के बीच में जो आज का मुकाबला खेला जा रहा है ना, ये दिल्ली के मैदान पर खेला जा रहा है, ठीक है। इस मैदान पर इस आईपीएल के छह मुकाबले हो चुके हैं। मैं आपको छह के छह मुकाबले दिखाता हूँ कि आखिर किस तरीके से हुए हैं। पहली बात तो देखो, इन छह मुकाबलों में केवल एक बार डेढ़ सौ रन से नीचे रन बने हैं और जब डेढ़ सौ रन से नीचे रन बने थे ना तो चेस करते हुए मुकाबले को जीता गया था। अब बाकी के जितने भी मुकाबले यहाँ पर डेढ़ सौ रन से ऊपर रन बने हैं और इस मैदान पर छह मुकाबले खेले गए हैं और एक भी बार दो सौ रन से ऊपर रन नहीं बने हैं। पहली बात तो ये पिच काफी कमाल की है। इस पिच पर बैट्समैन को भी इंपॉर्टेंट मतलब कि बैट्समैन को भी मदद मिलती है और बॉलर्स को भी मदद मिलती है, क्योंकि यहाँ पर रन भी बढ़िया बन रहे हैं और विकेट भी गिर रहे हैं। तो इस पिच में देखो ज्यादा कुछ बताने के लायक तो नहीं है क्योंकि पिच बेहतर है, ठीक है। बॉलर्स को मदद करती है, बैट्समैन को भी मदद करती है। और इन छह मुकाबलों में चालीस विकेट तो फास्ट बॉलर्स ने निकाले हैं और छब्बीस विकेट यहाँ पर स्पिनर्स ने निकाले हैं। तो विकेट स्पिनर्स भी निकाल सकते हैं और फास्ट बॉलर भी निकाल सकते हैं। पिच में ज्यादा कुछ बताने लायक तो नहीं है, पर पिच बेहतर है बैटिंग के लिए भी और बॉलर्स के लिए भी, ठीक है। अब अब जो आप देख रहे हो ना यह है दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स का लास्ट मैच का स्कोर। लास्ट मैच में किसने कितने नंबर पर बैटिंग की थी, किस तरीके से प्लेयर का रिसेंट फॉर्म चल रहा है और पिछले कुछ मुकाबलों में किस तरीके से दिल्ली कैपिटल्स की बॉलिंग रही थी, किसने कितने विकेट निकाले थे, यहाँ से मैं आपको सभी प्लेयर के बारे में डिटेल में बताऊंगा और कई सारी ऐसी जानकारी दूंगा जो आपको अपनी टीम बनाने में मदद करेंगी। तो वीडियो को पूरा देखना। अब अगर यहाँ पर मैं सबसे पहले देखो Warner की अगर मैं बात करूँ तो Warner के बारे में बताने के पहले जितने भी लोग दोस्तों हमारे telegram से नहीं जुड़े हैं जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद हमारी टीम में कोई भी चेंजेस होता है, कोई भी अपडेट होती है तो हम अपनी टीम और अपडेट आपको telegram पर टॉस के पहले और टॉस के बाद बता देते हैं। कैसे जुड़ना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के पहला कमेंट बॉक्स में आपको telegram की लिंक देखने को मिल जाएगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप telegram से जुड़ सकते हो। अब अगर यहाँ पर मैं देखो Warner की बात करूँ तो Warner का फॉर्म पिछले दो मुकाबले में काफी बेहतर देखने को मिला है। आईपीएल के बीच के मुकाबले इनके अच्छे नहीं निकले हैं, पर आईपीएल के स्टार्टिंग के भी मैचेस में अच्छे फॉर्म में थे। तो कुल मिलाकर Warner का फॉर्म इस आईपीएल में अच्छा देखने को मिला है और Warner एक ऐसे प्लेयर है जो किसी भी मैच में कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाने के लायक निकल सकते हैं। आगे जब मैं आपको टीम बनाकर दिखाऊंगा ना, वहां पर मैं आपको और भी ऑप्शन बता दूंगा कि आपके पास और कितने ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। अगर मैं बात करूं पृथ्वी शाह की, देखो पृथ्वी शाह लास्ट वाले मैच में काफी कमाल के फॉर्म में लगे थे और पिछले कई कई सारे मुकाबले इन्होंने खेले नहीं है और आईपीएल के स्टार्टिंग के मुकाबलों में इनका फॉर्म अच्छा देखने को नहीं मिला था, पर पृथ्वी शाह लास्ट मैच में अच्छे फॉर्म थे, ठीक है, पर पिछले कुछ मुकाबले इतने खास नहीं निकले हैं। अगर मैं बात करूं रायले रूसो की, तो लास्ट वाले मैच में देखो मिचेल मार्श नहीं खेले थे तो तो इन्होंने देखो वन डाउन बैटिंग की थी और वन डाउन बैटिंग करते हुए अस्सी रन से ऊपर की पारी खेली है और इस आईपीएल में भी देखो इनका फॉर्म खास देखने को नहीं मिला है, पर लास्ट मैच में अच्छे फॉर्म में थे। अगर मैं बात करूं यहाँ पर फिलिप साल्ट की, तो फिलिप साल्ट ने लास्ट वाले मैच में सेकंड डाउन बैटिंग की थी। इस वाले मैच में ये वन डाउन बैटिंग भी कर सकते हैं और सेकंड डाउन बैटिंग भी कर सकते हैं। लास्ट वाले मैच में चौदह बॉलों में छब्बीस रन की इन्होंने पारी खेली थी, बढ़िया पारी थी और आईपीएल के कुछ मैचेस में बड़ी पारियां भी इनके बल्ले से आई हैं। फिलिप साल्ट का फॉर्म अच्छा चल रहा है। अगर मैं बात करूं अक्षर पटेल की, अक्षर पटेल की लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई है, कुछ इस तरीके से इनका आईपीएल निकल रहा है जहां पर ये छोटी छोटी पारियां खेलकर जाना है, मौका मिलने पर अच्छी बैटिंग भी कर लेते हैं। अगर मैं बात करूं ए हाकिम की, तो कुछ इस तरीके से इनका फॉर्म चल रहा है। दिल्ली कैपिटल्स के जो खास प्लेयर है जिनका फॉर्म अच्छा चल रहा है उनके नाम है Warner और फिलिप साल्ट, जिनका फॉर्म इस आईपीएल में अच्छा देखने को मिला है। पर अगर मैं बात करूं पृथ्वी शाह की और रायले रूसो की, देखो दोस्तों इनका फॉर्म इस आईपीएल में इतना अच्छा देखने को नहीं मिला है, पर ये लास्ट वाले मैच में काफी कमाल की बैटिंग करके गए थे, तो ये इस वाले मैच में अच्छा कर भी सकते हैं, अच्छा खेल भी सकते हैं और जल्दी आउट भी हो सकते हैं। तो जो भी आपको ठीक लगे उस हिसाब से प्लेयर के रिसेंट फॉर्म को देखकर किस तरीके से प्लेयर का फॉर्म चल रहा है लास्ट मैच में किसने कहां पर बैटिंग की थी, उस हिसाब से आप अपनी टीम में बैट्समैन को जगह दे सकते हो। आप देख रहे हो ना, यह है दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की लास्ट मैच की बॉलिंग। लास्ट मैच में किसने कितने ओवर की बॉलिंग की है, किस तरीके से प्लेयर का रिसेंट फॉर्म चल रहा है और लास्ट वाले मैच में पावर प्ले के अंदर बॉलिंग किसने की थी, आखिर के ओवर्स में बॉलिंग किसने की थी, ये देखने के बाद आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि बॉलर आखिर बीस ओवर के अंदर बॉलिंग कर कहां पर आए। अब किस तरीके से प्लेयर का फॉर्म चल रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लेना और telegram से अगर नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाना, ठीक है। अब देखो सबसे पहले अगर मैं उन प्लेयर्स की बात करूं जिनसे आप पावर प्ले के अंदर बॉलिंग की उम्मीद कर सकते हो, तो पावर प्ले के अंदर ना आपको देखो यहाँ पर खलील अहमद, ईशांत शर्मा, एनरिक नॉर्त्जे और जरूरत पड़ने पर मुकेश कुमार भी बॉलिंग कर सकते हैं, क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स के पास ये चार प्लेयर ऐसे हैं तो फास्ट बॉलर हैं जो स्टार्टिंग के ओवर्स में बॉलिंग कर सकते हैं। और अगर मैं मिडिल ओवर्स की बात करूं तो मिडिल ओवर्स में भी आपको देखो ईशांत शर्मा, नॉर्त्जे, मुकेश कुमार, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं। और अगर मैं डेथ ओवर्स की बात करूं तो डेथ ओवर्स में आपको खलील अहमद, ईशांत शर्मा, नॉर्त्जे और मुकेश कुमार बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं, ठीक है। अब किसका कैसा फॉर्म चल रहा है दोस्तों, वीडियो को रोककर आप देख सकते हो कि किस तरीके से बॉलर्स ने पिछले कुछ मुकाबले से विकेट निकाले हैं और जहां पर भी आपको लगे बीस ओवर के अंदर विकेट गिर सकते हैं उस हिसाब से प्लेयर के रिसेंट फॉर्म को देखकर कौन कहां पर बॉलिंग कर रहा है उस हिसाब से आप अपनी टीम में बॉलर्स को जगह दे सकते हो। अब दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स और कहें तो चेन्नई सुपर किंग की जो मेरी टीम होने वाली है ना, अब मैं आपको बताता हूँ मैं अपनी टीम में जिस जिस प्लेयर को लेने वाला हूँ तो क्यों लेने वाला हूँ और जिसको मैं नहीं लेने वाला हूँ तो क्यों नहीं लेने वाला हूँ, सारे रीजन मैं आपको बताऊंगा और कई सारे यहाँ से ऐसी छोटी छोटी चीजें क्लियर करूंगा जो आपको अपनी टीम बनाने में मदद कर सकती है। तो वीडियो को यहाँ से बिना स्किप करे ध्यान से पूरा एंड तक देखना। अब अगर यहाँ पर मैं सबसे पहले विकेट कीपर की बात करूँ ना, तो विकेट कीपर में हमारे पास तीन ऑप्शन है, D Conway, Philip Salt, M S Dhoni. M S Dhoni की तो बैटिंग काफी नीचे आती है और रन बहुत कम बना पाते हैं क्योंकि बैटिंग ही काफी लेट आती है, तो मैं Dhoni को तो लेकर चलूंगा नहीं। पर अगर मैं बात करूं फिलिप साल्ट की, फिलिप साल्ट वन डाउन या टू डाउन बैटिंग कर सकते हैं। इस आईपीएल में कुछ मैचेस में बड़ी बड़ी पारियां इन्होंने खेली हैं, पर देखो फिलिप साल्ट थोड़े से रिस्की प्लेयर होते हैं क्योंकि ये स्टार्टिंग से बड़े बड़े शॉट लगाने की कोशिश करते हैं, तो या तो ये कभी कभी जल्दी आउट होते हैं या तो ये कम बॉलों में एक बेहतर पारी खेल देते हैं। और लास्ट वाले मैच में सेकंड डाउन ये बैटिंग करने आए थे और देखो कम मौका मिला था, फिर भी देखो कम बॉलों में थोड़ी बहुत मीडियम पारी खेल दी थी। और लास्ट वाले मैच में वन डाउन बैटिंग करने आए थे रायलो रूसो, पर इस वाले मैच में फिलिप साल्ट वन डाउन या टू डाउन बैटिंग कर सकते हैं। प्लेयर बढ़िया है, फॉर्म बढ़िया है, प्लेयर को मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा। अगर मैं बात करूं डी कॉनवे की, तो डी कॉनवे को मैं अपनी टीम में जगह दूंगा क्योंकि इस आईपीएल में कई सारे मैचेस में डी कॉनवे ने काफी कमाल की पारियां खेली हैं और ये कई सारे मैचेस में कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के लायक निकले हैं। तो फॉर्म डी कॉनवे का बढ़िया चल रहा है, तो मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा। और देखो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में डी कॉनवे बेहतर ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के, तो डी कॉनवे को मैं अपनी टीम में जगह दूंगा और विकेट कीपर में मैं इन दोनों को लेकर चलूंगा। अगर मैं बात करूं बैट्समैन की, तो बैट्समैन में यहाँ पर मैं किन किन को लेने वाला हूँ ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखो पृथ्वी शाह की, तो पृथ्वी शाह का फॉर्म लास्ट मैच में अच्छा देखने को मिला है और अगर आप पृथ्वी शाह को अपनी टीम में खिलाना चाहते हो तो ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये जो प्लेयर है ना पावर प्ले के अंदर रन बनाने की कोशिश करते हैं। ज्यादातर मैंने देखा है कि ये चौके ज्यादा लगाते हैं, पर प्लेयर बेहतर है पर फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है। पर अगर अपने ट्राई करना चाहो ग्रैंड लीग के अंदर कर सकते हो और अगर रिस्क लेना चाहो तो स्मॉल लीग के भी अंदर कर सकते हो, क्योंकि देखो स्मॉल लीग में आपका सामने वाला प्लेयर शायद ही नहीं ले ले भी सकता है, पर ये प्लेयर खास भी हो सकता है अगर चल जाए तो। तो मैं अपनी टीम में लेकर तो नहीं चलूंगा। अगर मैं बात करूँ रायलो रूसो की, तो देखो रायलो रूसो की मैं अपनी टीम में जगह नहीं दूंगा क्योंकि ये कभी कभी चलते हैं, हर मैच में इनके बल्ले से एक जैसी पारी नहीं आती है। अगर ये हर मैच में अच्छा करते या आईपीएल अच्छा निकल रहा होता तो अपनी टीम में जगह भी दे सकता था, पर फॉर्म बढ़िया नहीं चल रहा है तो मैं रायलो रूसो को नहीं ले रहा हूँ। और अगर आपने ट्राई करना चाहो कर सकते हो, प्लेयर बेहतरीन है, ऐसे प्लेयर किसी भी मैच में चल जाते हैं। तो पृथ्वी शाह हुए, रायलो रूसो हुए, अगर आपने ट्राई करना चाहो कर सकते हो, या किसी भी मैच में चल सकते हैं, पर मैं इनको अपनी टीम में लेकर नहीं चलूंगा। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर अजिंक्य रहाणे की, तो अजिंक्य रहाणे के भी पिछले कुछ मुकाबले अच्छे नहीं निकले हैं और अजिंक्य रहाणे भी चल सकते हैं, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में लेने के लायक ये बन सकते हैं। अगर आप अपनी टीम में जगह देना चाहो दे सकते हो, प्लेयर बढ़िया है, ठीक है। पर मैं अपनी टीम में उन प्लेयरों को लेकर चलूंगा देखो जिनका फॉर्म अच्छा देखने को मिला है, ठीक है। तो मैं अपनी टीम में यहाँ पर अजिंक्य को ना लेकर मैं शिवम दुबे को लेकर चलूंगा, पर अजिंक्य रहाणे भी बढ़िया प्लेयर हो सकते हैं, ठीक है। तो शिवम दुबे को मैं टीम में जगह दूंगा क्योंकि पिछले कुछ मुकाबले शिवम दुबे के काफी कमाल के निकले हैं, तो शिवम दुबे को मैं अपनी टीम में जगह दूंगा। ऋतुराज गायकवाड़ का फॉर्म अच्छा चल रहा है, पर ये कई सारे मैच इससे देखो कैप्टन बनाने के लायक नहीं निकले हैं, पर अगर ऋतुराज गायकवाड़ का फॉर्म अच्छा चल रहा है, रन इनके बल्ले से आ रहे हैं, तो ऋतुराज गायकवाड़ किसी भी मैच में अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, ठीक है। और बेहतर ऑप्शन होंगे ये कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के, बस थोड़े से रिस्की होंगे क्योंकि कई सारे मैचेस में बड़ी पारी नहीं आई है, पर ऐसे प्लेयर देखो कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के लायक निकल जाते हैं, ठीक है। तो मैं अपनी टीम में यहाँ पर गायकवाड़ को लेकर चलूंगा। गायकवाड़ को लेने के बाद मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा डेविड Warner को, ठीक है। डेविड Warner को टीम में जगह दूंगा क्योंकि डेविड Warner का फॉर्म जो है ना इस आईपीएल में देखो अच्छा देखने को मिला है और कई मैच में इनके बल्ले से बेहतर पारियां भी आई हैं और ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में ये भी कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी के बढ़िया ऑप्शन है, ठीक है। तो इन तीन प्लेयर को मैं अपनी टीम में जगह दूंगा बैट्समैन में। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर देखो ऑलराउंडर सेक्शन में ऑलराउंडर की, तो कई सारे यहाँ पर हमारे पास ऑलराउंडर के ऑप्शन है, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं सबसे पहले बात करूँ मोइन अली की, देखो मैंने आपको मोइन अली की बैटिंग दिखाई थी, बॉलिंग भी दिखाई थी, ना तो इस आईपीएल में बॉलिंग से विकेट निकाले हैं और ना ही बैटिंग आने पर रन बनाए हैं, तो प्लेयर का फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है तो टीम में लेकर नहीं चलूंगा, ठीक है। और ना ही ये पूरे ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं, तो इसलिए मैं नहीं लेकर चल रहा हूँ। पर रविंद्र जडेजा को लेकर चलूंगा। रविंद्र जडेजा तीन या चार ओवर की बॉलिंग में अगर एक विकेट भी निकालते हैं, बैटिंग आने पर अगर बीस रन भी बनाते हैं तो टीम में लेने के लायक बन सकते हैं। प्लेयर बढ़िया है, फॉर्म बढ़िया है, रविंद्र जडेजा को मैं लेकर चलूंगा। अक्षर पटेल को मैं टीम में जगह दूंगा। अक्षर पटेल मौका मिलने पर अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और देखो अक्षर पटेल जैसे प्लेयर ग्रैंड लीग के अंदर कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के लायक भी निकल सकते हैं। वो कब निकल सकते हैं, तीन या चार ओवर की बॉलिंग में दो या दो से ज्यादा विकेट निकालते हैं, बैटिंग आने पर रन बनाते हैं, तो फिर ये प्लेयर भी खास हो सकता है, टीम में मैंने लेकर चलूंगा। अगर मैं बात करूं बॉलिंग सेक्शन में बॉलर्स की, ठीक है, तो यहाँ पर भी हमारे पास कई सारे ऑप्शन है बॉलर्स के, मैं आपको बता देता हूँ। अगर यहाँ पर मैं बात करूँ, देखो यहाँ पर सबसे पहले, ठीक है, मुकेश कुमार की। देखो मुकेश कुमार थे लास्ट मैच में इंपैक्ट प्लेयर, और ये अगर खेलते हैं या इंपैक्ट प्लेयर होते हैं तो ये स्टार्टिंग में मिडिल ओवर्स में और डेथ में भी बॉलिंग कर सकते हैं, पर प्लेयर का फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है तो ऐसे में मुकेश कुमार को मैं लेकर नहीं चलूंगा। पर अगर मैं बात करूं एम थीक्षाना की, देखो ये करते हैं मिडिल ओवर्स में बॉलिंग, और अगर आपको ऐसा लगे कि मिडिल ओवर्स में विकेट गिर सकते हैं तो आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। पर प्लेयर का फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है और मिडिल ओवर्स के लिए मैंने रविंद्र जडेजा को लिया है और एक दो प्लेयर और लूंगा मैं फास्ट बॉलर, तो इसलिए मैं थीक्षाना को लेकर नहीं चल रहा हूँ, पर ट्राई करना चाहो कर सकते हो, ठीक है। पर फॉर्म इतना खास देखने को नहीं मिला, मैं पथिराना को लेकर चलूंगा। पथिराना एक ऐसे प्लेयर हैं जो डेथ में बॉलिंग करते हैं। अब अगर मान लो कोई भी टीम पहला बैटिंग करती है तो वो डेथ ओवर्स में रन बनाने की कोशिश करती है, पंद्रह ओवर के बाद देखो रन बनते हैं टीम के। अब ऐसे में पथिराना पंद्रह ओवर के बाद दो ओवर कर सकते हैं, और अगर कोई भी टीम चेस करती है, कम बॉलों में ज्यादा रन चाहिए होते हैं, तो वहां पर भी पथिराना बॉलिंग करते हैं, तो पथिराना खास प्लेयर तो है, ठीक है, टीम में जगह दूंगा। अगर मैं बात करूं ईशांत शर्मा, खलील अहमद की, तो अगर आप इन दोनों को ट्राई करना चाहो कर सकते हो। पर देखो सामने चेन्नई की टीम है, ठीक है, चेन्नई के ओपनर्स कौन है, ऋतुराज गायकवाड़, डी कॉनवे, ठीक है। अब ऐसा में देखो ईशांत शर्मा तो स्टार्टिंग के ओवर्स करेंगे और एक आध ओवर डेथ में भी करेंगे और एक आध ओवर मिडिल में भी कर लेते हैं, पर ज्यादातर स्टार्टिंग में करते हैं, तो इसलिए मैं ईशांत को नहीं लूंगा।
और खलील बॉलिंग तो कर रहा है पर फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है, तो इसलिए मैं इनको ट्राई नहीं कर रहा हूँ। पर अगर आप इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करना चाहो कर सकते हो, बढ़िया प्लेयर है। पर मैं दिल्ली की तरफ से देखो यहाँ पर एनरिक नॉर्टेजे को लेकर चलूंगा, तो इसलिए मैं इनको लेकर नहीं चल रहा हूँ। एनरिक नॉर्टेजे बीस ओवर के अंदर कहीं पर भी बॉलिंग कर सकते हैं, स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं, मिडिल में भी कर सकते हैं और डेथ में भी कर सकते हैं। प्लेयर बेहतरीन है, टीम में मैंने लेकर चलूंगा। अगर मैं बात करूँ कुलदीप यादव की, तो देखो कुलदीप यादव का फॉर्म अच्छा देखने को मिला नहीं है, टीम में जगह नहीं दूंगा। तुषार देशपांडे की बात करूँ तो तुषार देशपांडे ने इस I P L में कई सारे मैचेस में विकेट निकाले, ठीक है, स्टार्टिंग में भी बढ़िया निकाले हैं, विकेट तो उनको मिल रहा है तो टीम में जगह दूंगा। और दीपक चहर को लेकर चलूंगा क्योंकि दीपक चहर ने पिछले कुछ मुकाबले से बेहतर विकेट निकाले हैं, तो ऐसे मैं दीपक चहर को अपनी टीम में जगह दूंगा। अब वाले हैं होने वाले हैं डी कॉनवे और मेरे वाइस कैप्टन होने वाले हैं अक्षर पटेल लगेगी। अब आप मेरी बातों को जरा ध्यान से सुनो, कुछ चीजें मैं आपको क्लियर करता हूँ। सबसे पहली बात तो देखो मैंने अपनी टीम में डी कॉनवे को कैप्टन बनाया है, वाइस कैप्टन अक्षर पटेल को बनाया है। आपके पास देखो यहाँ पर डेविड Warner का भी ऑप्शन है, आपके पास ऋतुराज गायकवाड़ का भी ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। तो ये चार प्लेयर ऐसे हैं जो बढ़िया प्लेयर हैं। और यहाँ पर रविंद्र जडेजा भी देखो प्लेयर तो बेहतरीन है पर बैटिंग नीचे आ रही है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये टीम में लेने के लायक तो ये बनेंगे, पर तीन या चार ओवर की बॉलिंग में दो विकेट अगर ये निकाल देते हैं, बैटिंग आने पर थोड़े बहुत रन बना देते हैं, तो फिर रविंद्र जडेजा भी कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाने के लायक निकल सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से मैंने मेरी टीम होने वाली है। मैंने अपनी टीम में जिस जिस प्लेयर को भी लिया है, क्यों लिया है और जिसको मैंने नहीं लिया है तो क्यों नहीं लिया है, सारी बातें मैंने आपको समझाई हैं। तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, इस मैच की सारी जानकारी लेने के बाद आप अपनी खुद की टीम बनाना, किसी की भी टीम कॉपी मत करना, ठीक है। और जितने भी लोग हमारे telegram से नहीं जुड़े हो जुड़ जाना। कैसे जुड़ना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में आपको telegram की लिंक देखने को मिल जाएगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप telegram से जुड़ सकते हो। और केवल आपको उसी लिंक पर क्लिक करके telegram से जुड़ना है, अदर आपको और कहीं से नहीं जुड़ना है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करना, और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you.